तो आदाब नमस्कार शनिवार की रात 9 बजे कहानी आज रिकॉर्ड करके क्योंकि कुछ तस्वीर आपके लिए डालता हूँ ताके आप उस कहानी को बेहतर तरीके से समझ सके और आज की कहानी में तस्वीर डाला और भी जरूरी था क्योंकि यह मामला बहुत पराना है मुझ परजनों वकीर इस केस से जुड़े आए चले गए फिर नए लोगा है क्योंकि वक्त लंबा लगा 40 साल करीब 11,000 पन्नों में केस सिम्टा हुआ और आजाद हिंदुस्तान के पहले कैबिनेट मिनिस्टर के मडर की कहानी है यह 47 के आजादी के अबाद जो पहले कैबिनेट इसलिए कहानी है और वो तब हिंदुस्तान के रेलवे मिनिस्टर थे ललित नारायन मिश्ट बिहार के मिखला अलाके के रहने वाले और पूरे बिहार में ललित नारायन मिश्ट की जगह पे लोग उन्हें प्यार से सरफ ललित बाबू पकारा करते थे उनी के छोटे भाई जगनात मिश्ट बाद में बिहार के मुख्य मंतरी भी बने और जब ये कतल हुआ मडर हुआ तब जगनात मिश्ट ललित नारायन मिश्ट के साथ थे बिलकुल एक तरह से चश्म दीद भी आपके ही है और वो भी जखमी हुए थे उन्हें भी हॉस्पि खुद ललित नारायन मिश्ट की फैमिली लगातार शुरू चालिस साल तक ये कहती रही कि उसे जांच जो रिपोर्ट है या सीबी आई की जांच पे भी कोई भरुसा नहीं है निस्पक्ष जांच हो चालिस साल बाद कोट का फैसला आता है उस फैसले को भी ललित बाबु क परिवार नहीं मानता और उनका कहना है कि जिन लोगों को कोट में सजा दी है वो बेगुना है बेकसूर नहीं छोड़ देना चाहिए और जो असली गुनागार हैं वो सामने आने चाहिए तो ये पूरा एक आज भी इतने साल बाद ये केस एक रहस सही है अलाकि एक कोट का फैसला आया दूसरी कोट ने जमानत पर छोड़ दिया और असली खातिल कौन पूरी साज़िश क्या प्लानिंग क्या मोटिव क्या मकसद क्या ये कुल मिलाकर आज भी एक राज है तो कहानी ललित नरायन मिनिस्टर की जो हिंदुस्तान के पहले कैबिनेट मिनिस्टर जिन क इत्तफाक से उनके जो मडर की डेट है तीन जनवरी वो मेरा बर्डे भी था और तीन जनवरी को उनकी मौत हुई थी दो जनवरी 1975 को ललित नरायन दिल्ली से पटना पहुंसते हैं एक चुक्के वो रेल मिनिस्टर से उनके एक रेलवे के फंक्शन में शामिल होना था तो स सरकारी विमान से पटना पहुंसते हैं और दो जनवरी ठंड का मौसम धुंद कोहरा यहां हमेशा होता है तब भी था तो पटना एरपोर्ट के उपर जब प्लेन पहुंचता है तो पाइलेट धुंद और कोहरी की वया से लैंड करने से इनकार कर देता है लेकिन ललित पाम रिस्क लेते हुए भी वो प्लेन को लैंड करा देता है कहते हैं कि अगर उस दिन पाइलेट की बाद तलित नायन मिश्रमान लेते तो शायद उनकी जान बग जाती है लेकिन मौत लिखी हुई थी और इसलिए फोर्स करके प्लेन को लैंड कराते हैं पटना उतरते हैं प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर अब वो जो है प्लेटफॉर्म नंबर तब दो हुआ करता था वहां पे समस्तिपूर से मुझफफरपूर के बीच एक बड़ी लाइन का उधगाटन था छोटी लाइनें पे ट्रेन जला करती थी तो समस्तिपूर और मुझफरपूर के पटना से उतरने के बाद समस्तिपूर पहुँच जाते हैं और रेलवे का फंक्शन शुरू होता है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर उनके साथ रेलवे के अफसर थे तमाम छोटे भाई जगनात मिश्र एक MLC कई और नेता यह तमाम लोग थे उसके बाद महां पे वो आशन खतम करते ही है तभी अचानक भीड में से कोई शक्स आगे बढ़ता है और वो हद गोला जो है वो मंच की तरफ फेक देता है वो हद गोला बिलकुल आके लेलिटनायन मिश्र के पास ही गिरता और यह उससे पता चल जाता था कि टार्गेट वही थे हद गोला फटता ह है उसमें ग्यारा लोग जखमी होते हैं जिसमें लालितनायन मिश्र और उनके छोटे भाई जगनात मिश्र भी एक एमलसी एक रेलवे के स्टाफ करीब 11 लोग इसमें बुदीतरा से घायल हो जाते हैं और उन्हें चोटा आती है उस वक्त ना फोन था ना निउस चैनल हुआ करता था 1975 की ये बात है तो ये उनके उपर हमले की खबर पहली बार रात 9 बज़े और अल इंडिया रेडियो से देश को पता चलता है और तब चुके एक ललित नायनमिश्र बहुत बड़े नेता थे रेलवे मिनिस्टर उनके कहते हैं कि बहुत सारी उस वक्त रेलवे की जो योधिनाई बनाई थी आज उस पे काम हो रहा है दूसरी चीज आगे बढ़ों उससे पहले कि कहते हैं कि ललित नायनमिश्र अगर जिन्दा होते तो शायद बिहार आज कहीं और होता तीसरी चीज़ ये भी कहते हैं कि ललित नायनमिश्य अगर होते तो बहुत से लोग कहते हैं कि वो देश के प्रदान मंतरी पथ पर पहुचने के भी दावेदार थे और यहीं पर clash इंद्रा गांधी और ललिट नायरानमिश्र में कुई जिस तरीके से और जिस तेज़ी से ललिट नायरानमिश्र आगे बढ़ रहे थे तो कहते हैं इंदरा गांदी को कही नहीं लगता था कि ये बहुत पॉपलर बहुत तेजी से लोगों के बीच में मशूर होने है और ये चीजे थे कि इंदरा गांदी को थोड़ी सी उन से लेकर कुछ पॉबलम शुरू हो गई थे अगर लगता है तो उनका दबदबा राजनीती कड लगतार बढ़ा था ये भी था कि वो आगे चल के देश के पधाल मंतरी भी बन सकते हैं हैं दूसरी तरफ इंदरा गांदी तो कई लोग इस लिंग को भी जोड़ते हैं खैर तो ब्लास्ट होता है ग्यारा लोग बुरी तरह से जखमी हो जाते हैं उसके बाद समस्तिपूर रेलवे स्टेशन जहां पर ये ब्लास्ट हुआ वहां से सबसे नजदीक जो अच्छा होस्पिटल था वो करीब 40 किलमेटर दूर दर्भंगा एक शहर है वहां का था दर्भंगा मेडिकल कॉलेज है वहां पर बहुत फेमस है तो बाकी घहलों को तो वहां ले जाया जाता है लगित बाबू को नहीं ले जाया जाता है उसकी वज़ाए ये थी कि जिस दिन ये धमाका हुआ जिस दिन ये अटैक हुआ दर्भंगा मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर स्ट्राइक पर थे अपनी मांग को लेकर तो ये था कि यहां पर भी एक फिर बाद में सवाल उठा कि डॉक्टर बेशा की स्ट्राइक पे थे लेकिन अगर उन डॉक्टरों को यह पता चलता क्योंको ने बाद में कहा भी कि एक देश का रेलवे मिनिस्टर इतना बड़ा बिहार का नेता वो एक हमले में बं हमले में घायल हुआ है तो उसे अगर दर्बंगा मेडिकल कॉलेज जाते तो हमनों जरूर इलाज करते हैं लेकिन बिना वहां के जो हरताली डॉक्टर यूनियन उनसे बात किये हुए जिब अब उस वक्त जो दूरी थी वो ट्रेन से समस्तिपूर और पटना की दूरी थी 132 किलोमेटर और उस वक्त 1975 में ये दूरी समस्तिपूर से पटना तक की ट्रेन से सफर जो है तै करने में करीब चार से पांच घंटे लगते थे बलकि छे साथ घंटे लगते थे लेकिन यह वा कि दूसरा ओप्शन और को है नहीं तो इनको ट्रेन से ही प्लेटफॉर्म पर ही इंसिडेंट हुआ तो वहीं ट्रेन पर बठाया गिया और लवित नहानमिश को ट्रेन लेकर पटना के लिए आती है पटना से पहले एक दानापूर रेलवे स्टेशन है और रेलवे का एक बड़ा वहाँ पे शेट भी लोको वोको है तो जो सफर छे से साथ घंटे में पूरा होना था वो ट्रेन समस्तिपूर से दानापूर रेलवे स्टेशन तक पहुँचने में करीब 14 घंटे लेती है आम नौर्मल ट्रेन 6-7 घंटे और वो ट्रेन जिसमें देश का एक रेलवे मिनिस्टर बैठा हुआ है वो रेलवे मिनिस्टर घायल है उसकी हालत खराब है उसको बम के चर्रे लगे हैं उसके बावजूद ये ट्रेन 14 घंटे में पहुंचती है जब के काईदे से 6-7 घंटे में अगर आम ट्रेन पहुंचती है तो एक रेलवे मिनिस्टर को अपने साथ ले जाने वाली ट्रेन 4-5 घंटे में भी पहुँचा सकती थी ये एक और शक्र सवाल इसके लावा जब ये ट्रेन दाना पूर पहुंचती है तो दाना पूर आटर सिग्नल पे ही याड में ये ख़डा कर दिया जाता है और याड में काफी वाक जो है वो जाया हो जाता बरबाद हो जाता है अब ट्रेन के अंदर रेलवे मिनिस्टर और सोचिए कि ट्रेन वो ईलाज ना मिल सके। तो यह सारी चीज़ें होती हैं तीन जनवरी चुके आ चुका है, तीन जनवरी ये दानापूर पोंसते हैं, ईलाज होता है लेकिन वक्त काफी जाय हो चुका था और इसूजह से तीन जनवरी को ललित नाराएन मिस्टर की मौत हो जाती है हास्पिटल में कि देश का पहला रेल मिनिस्टर का पहला कैबिनित मिनिस्टर जो इस तरह के बम हमले में मारा गिया जिसका कटल हुए डॉक्टरों का कहना था कि उन्होंने बचाने की पूरी कुशिश की थी लेकिन टाइम पे अगर वो पहुचते तो शायद उनका एलाज मुम्किन था ब्लड काफी बह चुका था उनके जो छोटे बाए जगनात मिश्टर उनके भी पैर में बहुत सारे च्छरे लगे थे लेकिन उनकी जान बच गई इसके लावा एक MLC थे सूर नरायन जहा इनकी मौत हो गई रेलवे विभाग में एक कलर्ट थे राम किशोर प्रशाद इनकी मौत हो गई तो ललित नरायन मिश्च और उनके साथ दो लोगों की एक MLC एक रेलवे का कलर्ट तीनों की मौत होती है बाकी लोग घायल थे लेकिन उनकी जान बच जाती है अब इसके बाद चुके केविनिट मिनिस्टर की मौत का मामला था जांच तेजी से शुरू होती है सबसे पहले बिहार सरकार मामले की जांच को CID को देती है लेकिन फिर लगता है कि नहीं मामला बड़ा है क्योंकि परिवार वाले बाकी लोग शक भी जता रहते तो बिहार सरकार एक नोटिफिकेशन जारी करती है और मामले की जांच CBI को देनी की अपील करती है इसके बाद अब जांच CBI करती है CBI जाट केस को हाथ में लेते ही जो पहला काम करती हो यह कहती है कि इस केस को हम बिहार से बाहर ले जाना चाहते हैं क्योंकि बिहार में free and fair जाट पॉसिबल नहीं होगा अगर इसमें साज़िश यहां के राज्ये के निताओं की अगर हुई तो तो सुप्रिम कोर्ट में CBI यह अर्जी देती है अब सुप्रिम कोर्ट बिहार से बाहर ले जाने की इसको इजाज़त दे देती है पर कमाल देखिए कि CBI एक मामले की जाच कर रहे है और उसको बिहार से बाहर ले जाना चाहती है उस जाच को और उसके लिए सुप्रिम यह तैय करने में कि बिहार से यह मामला बाहर कहां ले जाए जाएगा शत्रा दिसंबर 1979 को सुप्रिम कोट सीवियाई की इस अरजी पर फैसला लेती है और कहती है ठीक है आप इस केस को बाहर दे जाएगा इसके बाद 22 में 1910 को यह केस दिल्ली के सेशन कोट में ट्राइल के लिए भेज दिया जाता है 75 में मौत चार साल के बाद यह फैसला की यह केस बाहर जाएगा और उसके बाद 80 में यह केस दिल्ली के ट्राइल कोट में पहुंसता है अब तमाम एंगिल से मामले की जांच हो रही है पर जो पहली चीज आती है जिस तरीके से उस वक्त जो जांच इजनसी का फोकस था वो समझना ज़रूरी है बिहार की ही जमालपूर में रेलवे का एक वर्क्शॉप है बहुत बड़ा तो उस रेलवे के इंप्लाई में एक नाम वहां पे जो बड़ा पॉपुलर था उसका नाम था प्रभात तरंजन सरकार पियार सरकार के नाम से भी फेमस बाद में अचानक यही पियार सरकार आनंद मूर्ती बाबा बन गया और यह आनंद मार्ग प्रचार संग की इनोंने एक बुनियाद रखी इनका काम यह था कि यह जो आनंद मार्ग प्रचारक संग था कि इनकी जिन्दगी जो है वो शिव और कृष्ण के रास्ते पे चले और वो अपने आपको जो सरकार हैं जो आनंद मूर्ती बाबा बने वो कहते थे कि इस संग से जुड़े वे लोग जो है वो शिव और कृष जैल सिंग वो भी पियार सरकार को भारत के सबसे मतलब जहीन दार्शनिकों में से भी मानते थे, ये बात और डी मीडिया में भी है, तो ये आनन्द मार्क पर चलने का में जो इस संग का गठन हुआ था, जो पियार सरकार ने किया था, जो बाद में आनन्द मूर्ती बावा ब पहला है तो उनका ये था कि आनन मार्क पर चलने का जो ग्यान है वो ये संग उसका काम करेगा तो ये 1955 में ये संग का गठन हुआ ललित नरायन मिश्र की मौत से 20 साल पहले संग अपना काम करता रहा चोटे मोटे इस तरपे दीरे दीरे अपना लोगों को जोड़ता रहा उसके फॉलोवर्स बढ़ते रहे इसी वीच में 1971 की तारीख आती है और पतना में बिहार पुलिस जो है पतना पुलिस वो पियार सरकार यानि आनन्द मूर्ती बाबा यानि की जो आनन्द मार्क परचारक संग के मुख्या इनको ग्रफतार कर लेती है और इल्जाम ये लगाती है कि संग से जुड़े हुए लोग जो आनंद मार्क परचारक संग में जो फॉलोवर्स हैं उनमें से बहुत सारे लोग बाद में इस संग को छोड़कर हटने लगे तो पटना पुलिस का इल्जाम था कि जो लोग इस संग को छोड़कर जा रहे हैं उनको जान से मारने की साधिश रची जा रही है और ये साधिश आनंद मूर्ती बावा और प्यार सरकार ये रचने हैं तो संग से छोड़ने वाले लोगों को जान से मारने की साधिश रचने के इल्जाम में पटना पुलिस प्यार सरकार को ग्रफतार कर लेती हैं उन्हें अपनी जमानत के लिए कोशिश करते हैं लेकिन जमानत मिलती नहीं है इस दौरान में उनके फॉलोवर्स जो बाहर थे वो भी नाराज थे गुस्से में थे पटना में एक आनन मर्ये वो आत्मधा कर लेता है दिल्ली में एक फॉलोवर है वो आत्मधा कर लेता है इदर उनकी जमानत की कोशिश जारी थी, जमानत मिल नहीं थी 1971 से ये जेल में इसके बाद जब ये आत्मधा की चीज़ा होने लेगी तो जेल से उन्होंने मैसेज भी भेजा कि जब तक सरकार उन्हें रहा न करे जो उनके उपर जुल्म हो रहा है, जेल के अंदर उनको यादता हैं दी जारी है, तो मेरे जो फॉल्वर्स हैं बाहर वो अपनी लड़ाई जारी रखें और अपनी बहादरी देखाएं, ये सारी चीज़ें उन्होंने अंदर से मैसेज भेजा तो ये एक पहरल चल रहा है, 71 में गिरफ्तारी, उसके बाद जेल, उनके समर्थकों का आतमदा, फिर जेल के अंदर से मैसेज बाहर अपने फॉल्वर्स को, कि जो लोग उनके दुश्मन हैं, जायचिवात जो गिरफ्तार की तो वो सरकार भी उनकी नजर में दुश्मन, प सारी चीज़ें होती रही, इसी चीज़ को सामने रखकर, CBI ने जो अपनी पूरी जांच की, उसमें चारशीट दाखिल की, और उस तारशीट में, CBI ने जो इस हत्या का आरोपी बनाया, उसमें ये आनन्द मर्गिये के जो ही लोग हैं, जो इस संग से जुड़ेवेते अगठन से, उन लोगों को आरोपी बनाया, और जो कहानी बता इसी ब्यायने वो ये, कि चुके प्यार सरकार जेल में थे, प्यार सरकार को जेल से बाहर लाने के लिए, उनके दुश्मनों की एक लिस्ट बनाई गई, और उस लिस्ट में, एक नाम तब बिहार के जो मुख् तो ये लिस्ट बनाई गई, और उसकी वज़ा ये थी कि ये चुके दोनों बिहार से जुड़े हुए नेता थे, तो लगता था कि जो प्यार सरकार के खलाब जुम ज्याथती हो रही उनके जेल में डाला गया, वो बिहार सरकार और इन नेताओं की सहमती है, तो CVI की चार् ये भी कहती है, कि CVI ने इन लोगों को अलग अलग लोगों को मारने की एक पूरी प्लानिंग रची और उनको टार्गेट दिया था, जो ललित नारानमिश्र को मारने के लिए रंजन द्योएदी, संतोशानन, सुदेवानन, इन तीनों को जिम्मा दिया गया, कि आप ललित अंदर संतोशानन ने हात्यारों का बंदोबस्त किया, और यही लोग समस्तिपूर रेलिवेस्टेशन पर पहुंचे, ये CVI की चार्षीट कहती है, अब इस CVI की पूरी चार्षीट में बाकी सारी चीजों को साइथ कर दिया गया, और ये कहा गया कि ललित नारानमिश्र की जो पूरी हत्या की साजिश्टी सिर्फ इन लोगों की थी, लेकिन पहले दिन से इसको लेकर जो ललित नारानमिश्र का खुद परिवार है, वो इस पर विरोध करता रहा, उसने कहा कि नहीं, ऐसा ये है ही नहीं, बलके इसके पीछे साजिश कुछ और है, अब इसमें दो करपूरी ठाकुर जब बिहार के सीम थे, उन्होंने एक और जांच कमीटी बढ़ाई थी, और इस जांच कमीटी में जिन लोगों को CBI ने आरूपी बनाया था, जो आनन मरगिये थे, उन सब को जांच कमीटी ने बेकसूर माना, और कहा कि उनका ललित नारानमिश्र से ना क कोई इशू था, तो वो क्यों मारेंगे? जो सरकारी गवाह कुछ लोग बने थे इस मामले में, तो करपूरी ठाकुर जो मुख्यमंत्री ने जो कमीटी बनाई, उस कमीटी के सामने उन सरकारी गवाह ने कहा कि CBI ने उनके उपर जोर डाला, कि तुम इस तरह के बियान दो, तो इसलिए हम लोगों ने इस तरह के बियान दिये, तो जैसी बिहार से मामला सेंटर में आया, CBI के पास आया, पूरी कहानी पलड़ गई, और फिर CBI के उपर उंगली उठी कि CBI अपने तरीके से पूरे मामले की जांच कर रही है, CID ने भी जो शुरुवात में जांच की थी, उसमें आनन मरगियों को कहीं आरोपी नहीं ठहराया था, जो प्यार सरकार के लोग है, करपूरी ठाकुर ने जो कमिटी बनाई, उसने भी कहा कि उनका रोल नहीं है, खुद जब इन लोगों को गिरफतार कर लिया, या CBI ने कि तो ललित नारान मिश्र की पत्नी जगनात मिश्र, उनके भाई तमाम लोगों ने बाकाइदा ये अपीर की, कि ये लोग बेकसूरे बेगुना इनको छोड़ दिया जाए, पतब इनके परिवार का मुख्या मरा है, उस परिवार का सदस से कह रहा है कि जिन लोगों आपने इनके कतल के लगाम में पकड़ा, वो बेकसूर ने चोड़ दीजे, लेकिन वो माना नहीं गिया, और धीरे धीरे इस तरह से केस चलता रहा चलता रहा चलता रहा दिल्ली के सेशन कोट में, बीच में तमाम ये लगते रहे, कि जो आनन्द मर्गी हैं इन लोगों को जो अखतवर लोग थे, उनके इशारे पर ललिट नारमिश्ट को रास्ते से खाया लिया, क्योंकि वो सत्ता के दावेदार, उचेपत पे पहुँचने के दावेदार बनते जा रहे थे, उनका असर, उनकी पॉपुलरिटी बढ़ रही थे 1977 में लजद बाबो की पत्नी ने, बाकाइदा तब जो होम मिनिस्टर थे अपमें, चौदरी चरंद सिंग उनको भी लेटर लिखके ये कहा था, कि इस पूरे मामले की नए सिले से जांच कराई जाए, जो सिब्याई कर रही है, वो गलत है, और जो लोग पकड़े हुए है, उन सब को छोड़ा जाए, वो निर्दोश है, जगनात मिश्टर ने भी ऐसी अपील की, वो भी खदावर नेता बाद में बने, लेकिन ये सब सुना नहीं गया, आखिर में, नवंबर 2014 में, दिल्ली की सेशन कोट ने, इस हत्याकान के 49 साल बाद, रंजन्द वेदी, संतोशानंद, सुदेवानंद और गोपाल, गोपाल के उपर इल्जाम था कि हद गोला उसने अपने घर में रखा था, इन चार लोगों को ललित नरायन मिश्र की हत्या के इल्जाम में, उम्र कैद की सजा सुनाई, तीन जनवरी 1975 को मौत होती है, और नवंबर 2014 में सेशन कोट, आनन्द मर्गिये से जुड़े वेए चार लोग, रंजन दुवेदी, संतोशानन, सुदेवानन और गोपाल जी, इनको उम्र कैद की सजा सुनाती है, ये चारो इस फैसले के खलाफ सुप्रीम कोट में जाते हैं, साल भर के अंदर सुप्रीम कोट 2015 में, इन तमाम आरोपियों को जमानत पर रिहा कर देती हैं, और इनको जमानत देने की जो एक एहम वज़ा थी, वो ये थी, कि इस फैसले के बाद, ललित नराएन मिश्र के खुट फैमली वालों ने ये कहा, कि ये चार के चार बेकसूर हैं, इनका कोई रोल नहीं है, और इने गलत सजा दी गई, इने गलत फंसाया गया है, तो ये चीज भी कोट में स्टैंड किया, और उन्होंने कहा कि जो असली गुनायगार हैं, उनको बचाया जा रहा है, तो कुल मिलाकर 15 में, मतलब 25 और 15 चालिस, अब ये 19 शुरू हो गया है, और इतफाक से जनवरी का महीना है, और आठ पांच जनवरी है, दो दिन पहले तीन जनवरी, जब उनकी मौत ही, तो 75 से 25 और 15 चालिस और 4, 44 साल हो गया है, 44 येर्स, देश के कैबिनेट मिनिस्टर के मर्डर को, और उस पे फैसला आता है, जिन चार लोगों को मिकायत की सजा सुना जाती है, वो चारों भी अब जमानत पर हैं, इस दौरान में 24 जज आते हैं, इस के सुनवाई के लिए, कुछ बदले जाते हैं, उनका ट्रांसफर हो जाता है, कुछ अब इस दुनिया में नहीं है, कई वकील आते हैं सरकार की तरफ से भी और आरोफियों की तरफ से भी, उनमें से भी कुछ बदले जाते हैं, कुछ हट जाते हैं, कुछ चले जाते हैं, कुछ बीमार हो गए, कुछ की मौत हो गई, ग्यारा हाजार से जादा पन्नों का पूरा, लेखा जोखा है अदालत का, और अब कुल मिलाकर कहानी का निचोड ये है कि आज 44 साल के बाद भी ये पता नहीं है कि ललित नरायन मिश्र के ऊपर जो हद गोला फेका गया था दो जनवरी 1975 को समझती पूर रेलवेय स्टेशन के प्लेटफॉर्म नमबर दो पर वो हद गोला किसने फेकवाया था क्योंकि उनका अपना परिवार आज तक ये मानने को तयार नहीं है कि आनन मर्गिये ये पियार सरकार की कोई दुश्मनी थी ललित नरायन मिश्र से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था ये किसी और कहीं और से इशारह हुआ और इसमें बड़ी ताकतें शामिल है उस व कुछ का इशारह किस ने दिया और उसके पीछे की वज़ा क्या है ये आज भी एक राज है चौवालिस साल के बाद चौबिस जज़ों के आने और जाने के बाद और जो चार लोग थे उनमें से कोई मानने को तयार नहीं है कि एलाल इतना अर्मिश्ट के गातिल है ये इनों दस्ती साल के तो वैसी हो गया और ये बี่ है और ये जो चारों ही इनकी उमर भी लखबग यहीं हो गई तो ये ललित नायन मिंश्ट की कहानी ते देश के पहले कैविनेट मि somethin के मडर की कहानी और आज भी राज वैसे हैं आज भी सारे सवाल वैसे हैं आज भी परिवार इनस लेकिन पुखता तोर पर सबूत गवाह कुछ नहीं है इसके वो कहना ठीक नहीं होगा तीय थी पूरी कहानी इससे जो भी सवाल या बाकी कुछ जानकारी आपके पास भी बताईएगा और बंडे को आपसे मलाकात होगी तब तक अपना ख्याल रखिये और अपना प्यार अप अपने सुझाओ अपने शिकायत हैं भेजते रहिए थैंक यू वरी मुच्छ